Normal delivery जब भी होती है तो कई बार जो नई लड़कियाँ होती हैं, जो पहली बार माँ बन रही होती हैं, तो घबराहट तो होती ही होती है, क्योंकि अगर आपकी ये दूसरी pregnancy है तब भी आपके मन में एक हिम्मत आ जाती है, क्योंकि उस समय आप ऑलरेडी माँ बन चुकी होती हैं। लेकिन जो पहली बार माँ बन रही होती हैं उनके सामने तो ये सारी चीज़ें नई होती हैं और इतनी घबराहट होती है जिसकी कल्पना भी आप नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है, बहुत ही ज़्यादा पेन का डर लगता है, तो आप मेरी इस वाली वीडियो को एंड स्क्रीन पे डाल दूँगी, तो देखना मत भूलिएगा। लेकिन आज मैं स्पेसिफिकली आपको बताना चाह रही हूँ कि आपकी normal delivery में आपको घबराने की ज़रूरत क्यों नहीं पड़ती है। कई बार बहुत सारी महिलाएँ ऐसा फील करती हैं कि उनको चीरा दे दिया जाएगा तो क्या पता वो बहुत ही ज़्यादा गहरा चीरा दे दिया जाएगा, वो भी बिना एनेस्थीसिया का दे दिया जाएगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये चीरा क्यों दिया जाता है, कैसे दिया जाता है, एनेस्थीसिया लगाया जाता है या फिर नहीं, सब के बारे में जानकारी दूंगी, तो ये वीडियो कम्प्लीटली ज़रूर सुनिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम harshita वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। अब बात कर लेते हैं कि जब आपकी डिलीवरी का समय नज़दीक आने लगता है, ऐसे केस में जब आप पेन में आते हैं तो पेन में आने के बाद जब तक आपके सर्विक्स का डायलेशन पूरी तरह से नहीं हो जाता है, 10 सेंटीमीटर तक उसका डायलेशन ज़रूरी है ताकि बच्चे का सर आउट हो सके। लेकिन जब अगर आप पहली बार माँ बन रही होती हैं तो आपके नीचे निचले जो अंग हैं उनके मसल्स काफ़ी ज़्यादा टाइट होते हैं। टाइट होने की वजह से उनमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है। कई बार अगर आप एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं कर रहे होते हैं, अगर आप फिजिकल एक्टिविटी में इतने पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, उससे भी आपकी जो मसल्स हैं वो काफ़ी स्टिफ होती हैं, तो बच्चे को निकलने में थोड़ी सी परेशानी होती है। लेकिन वहीं पर अगर आपकी दूसरी या तीसरी pregnancy है या फिर बच्चे का सर भी अगर कई हद तक बड़ा लगता है, जैसे नॉर्मल बहुत सारे केसेस में बच्चे का सर, कुछ-कुछ बच्चों का सर बड़ा होता है, तो उसको निकलने में थोड़ी सी परेशानी होती है। ऐसे केस में डॉक्टर तुरंत से डिसीज़न लेते हैं कि आपको चीरा यानी कि एपिजियोटॉमी लगानी चाहिए या फिर नहीं लगानी चाहिए। तो उनके हिसाब से जो भी उनको सूटेबल लगता है आपको चीरा लगाया जाता है। लेकिन ऐसा मान के चलिए कि 90% केसेस जो नॉर्मल डिलीवरीज होती हैं उनमें चीरा लगाया जाता है। कई बार ये चीरा सुन्न नहीं किया जाता है, कई बार ये चीरा को सुन्न किया जाता है। अब आप बोलिएगा कि ये सुन्न नहीं किया जाता है तो कितना ज़्यादा पेन होगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब डॉक्टर के पास इतना वक्त नहीं होता है, जब अगर मान लीजिए कि एट द पॉइंट अगर डॉक्टर के पास इतना वक्त नहीं है कि वो एनेस्थीसिया का आपको इंजेक्शन लगा पाएँ और कुछ देर के लिए वेट करें, क्योंकि आपको काफ़ी फोर्स के साथ वो बच्चे का सर बाहर आ रहा होता है, तो अगर डॉक्टर को टाइम परमिट नहीं करती है तब वो बिना किसी एनेस्थीसिया के वो आपको चीरा लगा देती हैं कैंची के सहारे। तो आप ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि आपको पेन बहुत ज़्यादा होगा।
जिस तरह से आप अब Normal delivery के पेन में होते हैं उसी तरह का पेन, बस आपको ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा पेन होगा, इतना पेन होगा तो आपको समझ ही नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप इतने पेन में होते हैं, तो आपको अगर चीरे का पेन लगता भी है तो वो समझ में नहीं आता है। लेकिन अगर उनके पास थोड़ा सा वक्त है, अगर बच्चे का सर थोड़ा सा पीछे की तरफ है और उनके फिंगर वहाँ पर आ रहे हैं, अच्छी तरह से इंसर्ट हो पा रहे हैं, तो वो क्या करते हैं कि आपको एनेस्थेसिया दिया जाता है। 90 से 95% केसेस में एनेस्थेसिया दिया जाता है। सो प्लीज़ ज़्यादा आप घबराइए मत, एनेस्थेसिया दिया जाता है। लेकिन मैं सिर्फ आपको यही अवगत कराना कोश-, कोशिश कर रही हूँ कि अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो बिल्कुल मत डरिएगा, क्योंकि जो आपकी Normal delivery का जो पेन होता है वो इतना तेज़ होता है जिससे कि आपको ये प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। मतलब आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपकी स्किन कट गई, आपको पता नहीं चलेगा। उस टाइम पे जो भी उनको सही डिसीज़न लगता है वो उस टाइम पे डॉक्टर लेती हैं। और ये बच्चे का सर निकलना ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगी कि ऐसा ज़रूरी क्यों होता है कि बच्चे का सर सेफली आउट हो जाए। मेरी एक जान पहचान है, उनको Normal delivery हुई थी, लेकिन Normal delivery के समय में डॉक्टर्स के द्वारा या फिर जो भी मिडवाइफ थी उनके द्वारा ऐसा हुआ कि काफ़ी ज़्यादा बच्चे का सर को दबाया गया और बच्चे का सर का नस कहीं इस तरह से दब गया ताकि वो उसको बाद में भी प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई। तो मैं समझती हूँ कि आप खुद से समझदार हैं कि बच्चे को बाद में किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो, उसके ब्रेन को किसी तरह का हार्म नहीं हो। डॉक्टर्स या फिर मदर जो खुद हैं वो किसी तरह का चांस नहीं लेती हैं और एपिजियोटॉमी आपको ज़रूर करवाना चाहिए। अगर डॉक्टर करती हैं, अगर आपकी जो वहाँ की मसल्स टाइट है, बच्चे का सर बड़ा है, बिना किसी हिचकिचाहट के एपिजियोटॉमी लीजिए, इसमें कोई भी परहेज़ की बात नहीं है। एपिजियोटॉमी आपका सिर्फ 10 दिन के अंदर हील हो सकता है और उसको कैसे आप जल्दी से जल्दी हील कर सकते हैं उसके लिए सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया है जो कि एंड स्क्रीन पर लगा दूंगी, तो देखना मत भूलिएगा। लेकिन अगर एपिजियोटॉमी होती है तो बिल्कुल मत घबराइए, वो एनेस्थेस-, एनेस्थेसिया देने के बाद ही करेंगी, इसलिए घबराहट मत करिए। आपके बच्चे का जन्म लेना, वो भी पूरी तरह से स्वस्थ होना, ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि 9 महीने आपने बहुत वेट किया है, तो इस वेट का एक अच्छा परिणाम निकले इसलिए आपको थोड़ा सा सहना ज़रूर चाहिए। और एक माँ के अंदर इतनी शक्ति होती है जिससे कि वो अपने बच्चे को जन्म भी देती हैं और उस जैसे ही बच्चे का जन्म हो जाता है आपके जितने भी पेन्स हैं वो तुरंत से तुरंत छू मंतर हो जाते हैं। इसलिए आपको थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना है। और अगर आपको Normal delivery के लिए काफ़ी डर लगता है तो ये वाली वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। Thank you so much for watching twins my world care.